किस तरीके से मॉक लिखा जाए, मॉक के बाद क्या करना चाहिए, मॉक से पहले क्या करना चाहिए, थोड़ा फोकस करो क्या मेरी स्ट्रेटेजी होगी। You don't have to leave the paper, take a break, जाने दो, अगले दिन अगली बैटल, नई शुरुआत। तीसरे चीज पे जो कि है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए, कि आपको हर मॉक से पहले एक टेबल बनाना है इस तरीके का। And finally don't lose heart. Hello दोस्तों, मैं हूं वैभव प्रकाश और स्वागत करता हूं आपका StudyIQ जुडिशरी चैनल पे। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जिसपे सभी बच्चे जो हैं, सभी aspirants स्ट्रगल कर रहे हैं और मुझसे हमेशा पूछते रहते हैं कि सर एक बात ये बता दो कि मैं अभी 35-40 मार्क्स पे हूं, तो how should I increase that marks to 70, 80, 85, कैसे मार्क्स कैसे बढ़ाऊं, किस तरीके से मॉक लिखा जाए, मॉक के बाद क्या करना चाहिए, मॉक से पहले क्या करना चाहिए, मॉक टेस्ट देते समय मॉक के ड्यूरेशन में हमें क्या करना चाहिए, आज सब कुछ इस वीडियो में बात करेंगे। सो एंड तक जरूर देखना, कोई भी आपको डाउट हो फील फ्री, आप अपने थॉट्स जो हैं, अपने क्वेश्चंस जो हैं वो कमेंट बॉक्स में डालना, नहीं तो आप हमसे डेफिनेटली जुड़ सकते हो हमारे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पेज पे, और आप हमसे वहां पे भी हम हमारे सवाल पूछ सकते हो। आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो आप मेरे से टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे अगेन आप मुझसे जुड़ सकते हो। तो आओ चलो इस सेशन की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि जब हम मॉक ले रहे हैं तो before we take the mock हमको क्या-क्या चीजें हैं जो करनी चाहिए। तो सबसे पहले एक तो आप अपना दिन को फिक्स करो, फिक्स अ पर्टिकुलर डे जिस दिन आप मॉक टेस्ट लेने वाले हो और लोगे, और मेक श्योर that आप फिर इस दिन को चेंज नहीं करो। मैं, मैं, मेरा सजेशन आपको हमेशा क्या रहेगा, उस डे को चूज करो, हफ्ते के उस डे को चूज करो जिस दिन आपका एग्जामिनेशन एक्चुअली होने वाला है। मेजरली अगर हम देखें तो जो भी एग्जामिनेशंस होते हैं वो या तो सैटरडे को होंगे या तो संडे को होंगे। मोस्टली अगेन अगर मैं CLAT की कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट की बात करता हूं या मैं AILET की बात करता हूं, all India law entrance test NLU Delhi के लिए, तो ये एग्जामिनेशंस अपना इन्होंने बता दिया है कि ये संडे को होंगे। तो एक सबसे पहले तो इसको फिक्स कर लो कि बॉस संडे को हमको लेना है। उसके बाद फिक्स करो अपना टाइमिंग कि किस टाइम पे तुम मॉक लोगे। अब मेरे को एक बात बताओ, अगर हम बोलते हैं कि मैं रैंडमली शाम को सेवन टू नाइन पीएम पे मॉक लूंगा, या मैं रात को, क्योंकि मैं रात को बैठ के पढ़ाई करता हूं तो मैं नौ बजे से ग्यारह बजे रात को बैठ के एक मॉक टेस्ट लिख लेता हूं, या मैं रात को बारह बजे से दो बजे तक मॉक टेस्ट लिख लेता हूं। ठीक है, आप लिख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मेरा सवाल आपसे यह रहेगा, और एक बार सोचना भी इस चीज के ऊपर, क्या आपका एक्चुअल एग्जामिनेशन रात को बारह से दो में होना है? नहीं होना है।
तो आपका एग्जामिनेशन अगर दोपहर को दो बजे से चार बजे के बीच में है तो मेरा माइंड दोपहर दो बजे से चार बजे के बीच में एक्टिव रहना चाहिए कि रात को बारह से दो के बीच में एक्टिव रहना चाहिए? लाजमी आपका आंसर होगा कि सर दोपहर दो से चार के बीच में मेरा ब्रेन जो है वो कंप्लीटली एक्टिव होना चाहिए। तो अपने को टाइम भी वैसा ही मॉक टेस्ट का फिक्स करना चाहिए जो कि हमारे एक्चुअल एग्जामिनेशन का टाइम होगा। आप बेशक पढ़ाई जरूर करो रात में, मैं खुद आप में से एक हूँ जो कि रात को पढ़ना प्रेफर करता है रादर देन सुबह। मुझसे आप कह दो सुबह पाँच बजे उठ के आपको पढ़ाई करनी है, मुझसे नहीं हो पाएगा। और कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनसे नहीं हो पाएगा, लेकिन कई ऐसे भी बच्चे होंगे जो बोलेंगे हमसे रात में नहीं होगा, आप सुबह उठाओ पढ़ा दो। वेरी गुड, मैं उसको कभी चेंज करने के लिए नहीं कह रहा। आप अपने हिसाब से जो आपको सही लगता है टाइम, आप उस टाइम पे पढ़ो। If you are a morning person आप सुबह पढ़ो, if you are a night person आप रात में पढ़ो, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन कोई भी एग्जामिनेशन जो है वो अर्ली मॉर्निंग पाँच बजे नहीं होगा और रात को बारह बजे भी नहीं होगा, वो होगा दिन दिन के टाइम पे। तो अपनी जो प्रैक्टिस करनी है अपने को, वो करना है एग्जाम के टाइमिंग के हिसाब से। तो जब भी आप मॉक टेस्ट लेने का प्लान कर रहे हो तो आप सबसे पहले अपना एक दिन संडे को चूज कर लो, टाइमिंग चूज कर लो और उसके बाद एक अपना जगह चूज कर लो और घर वालों को सबको बता दो कि बॉस ये दो से तीन घंटे, आधे घंटे बिफोर माय मॉक टेस्ट कोई मेरे को डिस्टर्ब नहीं करेगा और आधे घंटे आफ्टर माय मॉक टेस्ट कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो आधे घंटे जो आपको मॉक टेस्ट के बाद मिलता है क्या करेंगे उस, उस पे हम आएँगे, लेकिन मॉक टेस्ट से आधे घंटे पहले बैठ जाओ उस जगह पे और बैठ के कुछ मत करो, क्योंकि जब आप एग्जामिनेशन लिखने जाओगे फाइनली अपना, तो वहाँ पे आपको आधा घंटा एग्जाम हॉल में बैठे रहना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं होगा कि रैंडमली आप उठे, पानी पी के आए, बैठे और एग्जाम स्टार्ट हो गया, नहीं कर सकते। आप एग्जाम हॉल में आधे घंटे बैठे रहोगे। So you need to have that stamina, not just of two hours but three hours. तीन घंटे का आपके पास स्टैमिना जो है वो होना चाहिए। तो अगर आप आधे पौन घंटे एक घंटे आप एग्जाम से पहले बस बैठे हो और कुछ नहीं पढ़ रहे हो, क्योंकि एग्जाम हॉल में अगेन आपके पास पढ़ने को कुछ नहीं होगा, बट आप मेडिटेशन करो, थोड़ा फोकस करो, ध्यान करो कि मैंने क्या-क्या इससे पहले पढ़ा है, क्या मैंने पढ़ लिया है, क्या मैंने छोड़ दिया था, या किस तरीके से मैं इस मॉक को अटेम्प्ट करूँगा, क्या मेरी स्ट्रैटेजी होगी, किस तरीके का पेपर है, विजुअलाइज करो उस चीज को। तो इस प्लेस को फिक्स करो और बैठ जाओ वहाँ पे अपने मॉक से एक घंटे पहले, आधे घंटे पहले एटलीस्ट।
Then make sure कि आप पूरा का पूरा पेपर जो है वो एक गो में अटेम्प्ट कर रहे हो, चाहे कोई गेस्ट आ जाए, कोई आपका फ्रेंड आ जाए, कुछ भी हो जाए, आपको हटना नहीं है। You don't have to leave the paper, you have to complete the paper at any cost in one sitting. Make sure you do, you do that. Mock test को कभी वेस्ट मत करना कि अच्छा ठीक है चलो आज इंग्लिश कर लेते हैं, कल क्रिटिकल Reasoning कर लेंगे, परसों GK कर लेंगे। मॉक टेस्ट ऐसे नहीं दिया जाता है। मॉक टेस्ट अगर आपको देना है तो पूरे ईमानदारी के साथ, पूरे डिसिप्लिन के साथ देना है, तभी आपको पता चलेगा कि आप कहां पे एक्चुअली स्टैंड कर रहे हो और आपको कितना, और तभी आपको इंप्रूवमेंट जो है वो दिखेगा। उसके बाद जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाता है, जैसे आप मॉक ले लेते हो, आपने संडे को 2 से 4 अपने घर पे या अपने कोई रिलेटिव के घर पे या कोई लाइब्रेरी में या कहीं और जाके आपने एक जगह फिक्स की, आपने वहां पे ले लिया और आपने पूरा पेपर एक बार में अटेम्प्ट करके कंप्लीट कर लिया। Then take a half an hour का ब्रेक। अब होता क्या है, जब हम ब्रेक ले लेते हैं तो हमको इमीडिएटली मन करता है जानने का कि यार मेरा पेपर गया कैसे। तो ये जो नेक्स्ट 30 मिनट्स है ना, उसमें आप बस अपना स्कोर कैलकुलेट करो। ये मत देखो कहां गलती हुई, क्या गलती हुई, उसको एनालाइज नहीं करना है। तुम बस ये देख लो कि मेरा आंसर कितना सही हुआ और कितना गलत हुआ। सो टोटल नंबर, अब आप कैसे उसके बाद देखोगे, अब आपको ये देखना है कि आपका टोटल राइट कितना हुआ, करेक्ट कितना हुआ, रॉन्ग कितना हुआ। जितने भी रॉन्ग हुए x into minus zero point two five कर दो, उतना टोटल में से माइनस कर दो, ये आपका फाइनल स्कोर आ गया, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है CLAT में और AILET दोनों ही में। जब आपने अपना स्कोर कैलकुलेट कर लिया, अब इस पे क्या होगा, आपका मूड या तो बहुत अच्छा होगा या तो आपका मूड खराब होगा या आपका मूड न्यूट्रल रहेगा कि यार कुछ मजा नहीं आया, या तो आप बोलोगे यस काफी मजा आया, स्कोर बहुत बढ़िया है, या फिर आपका मूड होगा कि नहीं यार स्कोर ही नहीं बढ़ रहा है, पता नहीं क्या करें, मन नहीं कर रहा है, ग्रोथ नहीं दिख रही। यही तीन मूड हो सकते हैं आपके। टेक अ ब्रेक, जाने दो, अगले दिन अगली बैटल, नई शुरुआत फिर से करेंगे, लेकिन उस दिन संडे को 2 से 4 के बाद खत्म करो, मत पढ़ो, मूवी देखो, खेलने जाओ, दोस्तों से मिलो, वॉक करके आओ, गाने सुनो, डांस करना है वो करो, रिक्रिएट, री-, रिक्रिएट करो। मतलब recreation is very very important. आपके दिमाग को थोड़ा सा कुछ फिजिकल एक्टिविटी मिलेगी ना, आपका दिमाग अपने आप शांत होगा, आपका दिमाग के ब्रेन सेल्स जो है वो खुलेंगे, ग्रो करेंगे, बेटर होंगे, you will feel better.
एंड then उसके बाद कोई बात नहीं ना, अभी फाइनल तो ऐसा था नहीं ना कि यार मेरा मतलब मेरा फाइनल एग्जाम था खराब हो गया। अपने पास बहुत बैटल है लड़ने को, बहुत दिन पड़े हुए हैं अपने पास, सौ दिन का टाइम है अपने पास, कर लेंगे यार। अच्छा कैसे? अब दे, उसके बाद देखते हैं कि after the mock what are we going to do. तो नेक्स्ट डे की प्लानिंग करते हैं। तो नेक्स्ट डे क्यों लिखना, मैं एक काम करता हूं कि मैं लिखता हूं मंडे, ठीक है। अब हम बैठेंगे वापस से मंडे को, और मंडे को बैठ के क्या करेंगे, मंडे को बैठ के हम हर एक एक सेक्शन को सेपरेटली देखेंगे। We will sit with each and every section. चलो मान लो मैं कहता हूं कि मेरा पेपर स्टार्ट हो रहा था इंग्लिश से, तो मैंने इंग्लिश जो है उसको स्टार्ट किया, इंग्लिश से मैंने स्टार्ट किया। अब मेरे को क्या करना है कि सबसे पहले मेरे को वही सारे क्वेश्चंस देखने हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस गलत हुए थे और कौन-कौन से क्वेश्चंस मैंने अटेम्प्ट ही नहीं किए, मैं मुझ, मुझे समझ में नहीं आया, मुझसे हो नहीं पाया या मेरे गलत हो गए। उन सारे क्वेश्चंस को पहले निकाल लो। उसके बाद तीसरी चीज तुमको क्या करनी है is try to solve them, क्योंकि, क्यों, क्योंकि तुमने जो पेपर है, जो पैसेजेस है वो संडे को ही पढ़ा था, तो मंडे को तुम्हारे दिमाग में फिर भी है, रिलेटिवली 60-70% तुम्हारे दिमाग में रहेगा शॉर्ट टर्म मेमोरी में कि पिछले दिन तुमने क्या पढ़ा था। तो उसके बेसिस में try and solve those questions. अगर नहीं सॉल्व हो पाता है तो फिर आप देखो एक्सप्लेनेटरी आंसर्स के लिए, ठीक है। एक्सप्लेनेटरी आंसर्स आप देखो कि आप कितना समझ पाए और वो क्वेश्चन आपसे सॉल्व हुआ कि नहीं। अब जब आपसे ये हो गया तब उसके बाद आपको ना एक एक्सरसाइज करनी है, और वो है बहुत ही सिंपल सी एक्सरसाइज जहां पे आपको ये कैटेगराइज करना है कि ये जो क्वेश्चन आपसे नहीं बना या गलत हुआ, ये आपका नॉलेज गैप था, मतलब कि क्या आपको इसकी नॉलेज नहीं थी, क्या आपको इसकी समझ नहीं थी, या फिर ये आपका एफिशिएंसी गैप था। एफिशिएंसी गैप का मतलब क्या हुआ कि आपने शायद टाइम ठीक से मैनेज नहीं किया, या फिर आप ठीक से उस पोर्शन को समझ नहीं पाए, आता था आपको लेकिन आप उस चीज को ठीक से समझ नहीं पाए एग्जाम प्रेशर में। तो जब आप ये एफिशिएंसी गैप और नॉलेज गैप को आइडेंटिफाई कर लोगे ना, तो अगर मान लेते हैं इंग्लिश सेक्शन में देर वर 10 क्वेश्चंस जो मेरे गलत हुए और मैं नहीं सॉल्व कर पाया, अब इसमें से मुझे यह बताना है कि इन 10 क्वेश्चंस में 4 जो है वो मेरा नॉलेज गैप था, ठीक है। मतलब ये 4 वोकैबुलरी क्वेश्चंस हो सकते हैं, आ, कुछ ऐसे 4 वोकैबुलरी क्वेश्चंस थे भाई मेरे को पत-, मतलब ही नहीं पता था, और 6 मैं कहता हूं कि मेरा एफिशिएंसी गैप है।
क्यों? क्योंकि मैं पैसेज ठीक से समझ नहीं पाया, टाइम का प्रेशर था, मुझे ठीक से समझ में नहीं आई, तो इसीलिए ये छह क्वेश्चन मुझसे नहीं बने। तो ये मेरे को समझ में आया कि चलो ठीक है, ये प्रॉब्लम नहीं है, this is not efficiency gap problem नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि मुझे कुछ नया सीखने की जरूरत है, मुझे अपने को, मुझे अपने टाइम को मैनेज करना सीखना है बस। तो ये मेरे लिए प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन ये जो नॉलेज गैप है इसको मुझे फिल करना जरूरी है मेरे लिए। तो मैं क्या करूंगा, अब मैं नॉलेज गैप के लिए फाइट मारूंगा। तो ये हुआ आपका कार्यक्रम मंडे का, ठीक है। तो यही सेम चीज आपको सभी सेक्शन के लिए मंडे को करना है, चाहे वो GK हो, चाहे वो लीगल हो, चाहे वो क्रिटिकल Reasoning हो, चाहे वो Mathematics हो। अब ये पूरा करने के लिए आपने एग्जाम तो दिया दो घंटे का, लेकिन ये एनालिसिस करना जो है ये भी लगेगा आपका करीब करीब दो घंटा। तो जितने देर आप पेपर दिए थे ना पिछले दिन, उतना ही दिन अगले दिन दो एनालिसिस करने के लिए विद the questions जो आपसे आपके गलत हुए या आपसे सॉल्व नहीं हो पाए। तो ये कार्यक्रम है जो आपको मॉक के अगले दिन करना मैंडेटरी है। अब आते हैं तीसरे चीज पे जो कि है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए, कि आपको हर मॉक से पहले एक टेबल बनाना है इस तरीके का, ठीक है। अब ये टेबल जो है आप अपने लैपटॉप में वर्ड पे बना लो और उसके कई सारे प्रिंट आउट निकाल के रख लो और ऊपर में लिख देना mock test number one two three four ten fifteen fifty five hundred five thousand, ठीक है, जितना भी ले रहे हो आप। लेकिन ये टेबल जो है वो जरूर बनाना। क्यों बनाना, अब मैं तुमको एक टेबल एक्सप्लेन करता हूं। देखो मैंने किया क्या इस टेबल में, मैंने लिखा सब्जेक्ट्स पांचों लिख दिए, टोटल मार्क्स मैंने लिख दिए कि कितने उसके मार्क्स हैं। मैंने इंग्लिश को 25, 25 क्रिटिकल को 30, 30 लीगल और GK को दे दिया, 10 Mathematics को दे दिया, 120 हो गया। अब हो सकता है कि कुछ वेरिएशन हो उस पर्टिकुलर मॉक में, तो ये तुम चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, इसका कोई वो लोड नहीं है। टारगेट स्कोर जो है वो मोटा मोटी इतना ही रहेगा। तो ओवरऑल अगर मैं टारगेट स्कोर की बात करूं तुमसे, तो तुम्हारा टारगेट स्कोर होना चाहिए 70%, ठीक है। मेक श्योर कि योर 70% आपके हर सेक्शन का should be your target score. तो जैसे जैसे आप 70% पे आओगे, ऑटोमेटिकली आप देखोगे कि आप फाइनली ओवरऑल भी 70% के इन एंड अराउंड आ जा रहे हो, and 70% is good enough to get you to the top college, be it NLU Delhi और be it National Law University Bangalore, ठीक है। तो 70% आपके लिए सफिशिएंट है। 90-95% कॉम्पिटिटिव एग्जाम में स्कोर ही नहीं करना है, किसी का नहीं आ रहा है, आपका नहीं आ रहा है, किसी और का नहीं आ रहा है, किसी का नहीं आ रहा है। 70% is a good benchmark सारे कट ऑफ्स को मीट करने के लिए, ठीक है।
तो मैंने एक टारगेट स्कोर लिख दिया कि समवेयर अराउंड आउट ऑफ 120 आपका टारगेट स्कोर कुछ 80 टू 85 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं लिखूंगा मेरे प्रीवियस स्कोर्स। अगर आपने जब, जब आप ये फर्स्ट टाइम कर रहे होगे तो ये आप अपना ब्लैंक छोड़ देना क्योंकि आप पहली बार कर रहे हो, ठीक है। मैं कह रहा हूं कि आपने मॉक टेस्ट नंबर 1 लिया और ये टेबल बनाया, तो प्रीवियस स्कोर हम छोड़ दे रहे हैं। अब हमने यहां पे लिखा कि मेरा कितना मार्क्स मैंने स्कोर किया, तो मैं कह रहा हूं कि मैंने इंग्लिश में 12 नंबर लिए, क्रिटिकल Reasoning में 13 आए, GK में आ, मुझे आ, कुछ 16 नंबर आए, लीगल में मेरे 20 नंबर आ गए, Mathematics में मेरे 3 नंबर आ गए, ठीक है। तो मैंने बेसिकली ये लिख दिया कि मेरा टोटल स्कोर क्या हुआ है, what have I scored, okay. और मैंने अपना फाइनली टोटल स्कोर कर दिया। तो ये कितना हुआ, 30, 40, 50, 56, 59, 61, 64, ठीक है। तो मैंने कह दिया कि भाई मेरा 64 नंबर जो है वो आया, लेकिन 64 83 से तो कम है, ऑफ कोर्स काफी ज्यादा कम है। तो अब ये गैप को आइडेंटिफाई करना है। तो अब मैं कह रहा हूं नॉलेज गैप मेरा कितना था इंग्लिश में, पिछले अगर स्लाइड पे जाते हैं तो मैंने देखा था मेरा नॉलेज गैप इंग्लिश का 4 था, तो अब मैंने वही लिख दिया नॉलेज गैप मेरा 4 है, एफिशिएंसी गैप 6 है। तो मुझे इस चीज से ज्यादा प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए क्योंकि ये आता था लेकिन मैं कर नहीं पाया, और दुख सबसे ज्यादा तुमको एफिशिएंसी गैप का ही होना चाहिए क्योंकि आता हुआ तुम नहीं करके आए हो। तो तुमको यह दिखेगा कि अच्छा इस पे मुझे फोकस करना है। और उसके बाद यहां पे एक रिमार्क्स लिख दो कि what are the topics जिसके ऊपर आपको काम करने की जरूरत है, ताकि आप यहां पे लिख दो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इंग्लिश की बात से मैं लीगल की बात कर रहा हूं तो मैं बोल देता हूं कि यार मुझे ना टॉट ठीक से समझ में नहीं आया, तो मैंने लिख दिया। अब क्या है कि मेरे को, या क्रिटिकल Reasoning में मैंने कह दिया strengthening and weakening the argument मेरे को नहीं ठीक से नए से हुआ नहीं, ठीक है, या फिर इन्फरेंस बेस्ड क्वेश्चंस मुझसे नहीं बन पाए, तो मैंने लिख दिया कि अच्छा दीज आर द टॉपिक्स जिसको मुझे वापस से जाके पढ़ना है, रिवाइज करना है और वापस से अटेम्प्ट करना है। तो this is how I fill up my mock test table after every mock. अब मैंने ये टेबल भी भर दिया, अब मुझे मॉक लेना है वापस से अगले संडे को, तो इन बिटवीन ये जो काम था ये मैंने कर दिया मंडे को, एनालिसिस का और टेबल भरने का काम। अब मंडे से या ट्यूसडे से लेके सैटरडे तक मुझे क्या करना है, ट्यूसडे से लेके सैटरडे तक what are we going to do? We are going to work on our knowledge gap. जैसे मैंने लिखा लीगल में मेरे को टॉर्ट पढ़ने की जरूरत है, तो मैं ट्यूसडे से सैटरडे के बीच में समय निकाल के क्या पढ़ूँगा? टॉर्ट पढ़ूँगा, strengthening and weakening the arguments करूँगा, इन्फरेंस बेस्ड करूँगा, प्रॉफिट एंड लॉस करूँगा क्योंकि Mathematics में नहीं सॉल्व हुआ। तो मैं ये चार पाँच चीजें जो मेरी नॉलेज गैप थी मैं उनको ट्यूसडे से लेके सैटरडे के बीच में पढ़ रहा हूँ। Do not repeat your same mistakes again, because फिर बात तो वही होगी ना यार कि मेरा एफिशिएंसी गैप कम होना चाहिए, जो मुझे आ रहे हैं वो छोड़ के नहीं आना है मुझे। तो अपनी मिस्टेक्स को हम रिपीट नहीं करेंगे। Try different approaches. देखो मॉक टेस्ट क्या है ना, मॉक टेस्ट एक आ, नेट प्रैक्टिस है। जैसे cricketers before going and playing in the Asia Cup और वर्ल्ड कप फाइनल, वो पहले प्रैक्टिस करते हैं नेट पे। तो क्यों करते हैं कि भाई मुझसे बॉल ठीक से टाइम हो पा रही है कि नहीं, अगर मुझे कुछ नए शॉट्स ट्राई करने हैं, मैं स्पिनर को कैसे खेलूँगा, गुगली कैसे खेलूँगा। सेम चीज है कि आपको नए अप्रोचेस ट्राई करते रहने पड़ेंगे। तो अगर मान लो आपने इस मॉक टेस्ट में पहले इंग्लिश से स्टार्ट किया था, तो नेक्स्ट मॉक टेस्ट में ट्राई करो कि चलो मैं लीगल से स्टार्ट करके देखता हूँ, या मैं Mathematics से स्टार्ट करके देखता हूँ। मतलब keep trying different things, you never know what is going to work for you. और एक अप्रोच जो मैं मेरा, मेरा बहुत मानना है पर्सनली is कि आप ऐसे भी अप्रोच ट्राई कर सकते हो कि अगर मान लो आपने कहा कि मैं पहले एक रीडिंग सेंट्रिक सेक्शन पढ़ रहा हूँ, जैसे कि क्रिटिकल Reasoning से स्टार्ट किया जिसमें बहुत दिमाग लगाना है, लेकिन मेरा माइंड भी फ्रेश होना चाहिए। तो मैंने कहा कि अभी मैं स्टार्टिंग में मेरा माइंड फ्रेश है, let me go to critical reasoning. मैंने पढ़ा, ट्राई किया, अटेम्प्ट किया, कंप्लीट कर लिया। अब मेरा दिमाग थोड़ा एग्जॉस्ट हो चुका है, तो अब मेरे को थोड़ा लाइट चाहिए, अब मैं वापस से उतना पढ़ नहीं सकता, तो मैं GK पे चला गया, Current Affairs कर लिया। फिर उसके बाद मैं एक रीडिंग सेंट्रिक पे आया, मैंने कहा कि लीगल कर लेते हैं, तो मैंने लीगल कर लिया। अब लीगल करने के बाद फिर से काफी पढ़ लिया, काफी दिमाग स्ट्रेस हो गया, तो मैंने Mathematics कर ली, थोड़ा सा दिमाग शांत हो गया, और फिर फाइनली मैं इंग्लिश पे चला गया। तो इस तरीके के जो अप्रोचेस होते हैं, आप ये सारे अप्रोच जो है अपने मॉक टेस्ट में करते रहो। गलतियाँ होंगी, स्कोर कम होंगे, ज्यादा होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आपको अपनी ग्रोथ जरूर दिखेगी। And finally don't lose heart, absolutely do not lose heart. Give up नहीं करना है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है ना, हम गिव अप कर देते हैं कि यार स्कोर बढ़ नहीं रहा है। Trust me, I am here, StudyIQ is here for you, do not worry. Very soon आप सबके लिए we are going to be bringing out mock tests, क्योंकि आप एक क्वेश्चन ये भी होगा कि मॉक टेस्ट मिलेंगे कहाँ से, हम देंगे ना, मैं हूँ, बिल्कुल चिंता नहीं करनी है।
मिलेगा आपको, बहुत सारे मॉक टेस्ट्स मिलेंगे प्रैक्टिस करने के लिए। बस क्या है, टेलीग्राम कम्युनिटी जो है वो ज्वाइन कर लो। अभी टेलीग्राम कम्युनिटी धीरे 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 ग्रो कर रही है, एक बार थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, बहुत जल्दी आप सबके लिए ढेर सारे मॉक टेस्ट्स लेके आएंगे हम। और यह भी नहीं कि आपसे कोई बहुत ज्यादा पैसा चार्ज करेंगे, बहुत सारे फ्री मॉक टेस्ट्स लेके आएंगे आपके लिए, यह भी वादा है आपसे। तो चिंता नहीं करना है, do not lose your heart, do not lose कि मुझसे नहीं हो पाएगा, बिल्कुल होगा। स्ट्रेस नहीं, टेंशन नहीं, बिंदास रहेंगे और क्रैक, और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस को क्रैक करेंगे। तो ऑन दिस नोट आपके, आपको कैसा लगा ये वीडियो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जरूर शेयर करना और जरूर बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको क्या लगा और क्या आप मुझसे और आगे आ, सुनना चाहोगे, सीखना चाहोगे, मैं वो वीडियोस आपके लिए बना के लेके आता रहूंगा। On this note, stay safe, take care, thank you so much, bye bye.